नमस्ते, मैं हूं पायल रोहतगी। आज मैं आपके साथ बात करना चाहती हूं about SukanyaDeviRape case. जी हां, इसके ऊपर बहुत सारे लोगों ने चर्चा की है और स्वामी जी ने भी अपनी टिप्पणी रखी थी ओवर SukanyaDeviRape case, मगर इस रेप केस के ऊपर कभी भी कांग्रेस ने कभी अपनी प्रतिक्रिया नहीं रखी, क्योंकि ये रेप केस में आरोपी है राहुल गांधी। अब मुझे नहीं पता सच क्या है, मैं तो सच जानना चाहती हूं। मेरे को ये व्हाट्सएप पे इंफॉर्मेशन आई कि सेकेंड दिसंबर 2006 को सुकन्या देवी, जो एक कांग्रेस वर्कर की डॉटर थी और राहुल गांधी की फैन, उसे एलेजेडली बला, बलात्कार उसका हुआ और ये एलेजेड बलात्कार हुआ by Rahul Gandhi and seven of his friends in his Amethi guest house. अब सुकन्या देवी का पूरा परिवार लापता है एंड कांग्रेस ने कभी भी इसके ऊपर कोई क्लैरिफिकेशन नहीं दी है। मैं टेलीविजन न्यूज चैनल से विनती करती हूं कि आप लोगों को सच्चाई चलानी चाहिए, आप लोगों को सभी मुद्दों पे अपनी आवाज रखनी चाहिए, ना ही वो मुद्दों के ऊपर जहां पर आपको लगे कि आपको टीआरपी मिलती है। इसलिए हमें भारतीय नागरिकों को जानना है कि SukanyaDeviRape case की सच्चाई क्या है। क्या सुकन्या देवी का रेप हुआ था? क्या ये एक मनगढ़ंत कहानी है? क्यों स्वामी जी ने SukanyaDeviRape case के ऊपर अपना ट्वीट किया था? मैं ये सब जानना चाहती हूं। उसके लिए चाहती हूं कि भारत की मीडिया इसके ऊपर टेलीविजन डिबेट्स करे और हमें जानकारी दे। नमस्ते, जय हिंद।